नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News और रात के 9 बजे के इस खास बुलेटिन में आपका स्वागत है। आइए अब तक की प्रमुख खबरों को जानते हैं। भारत में बनी semi high speed train Vande Bharat का कलर चेंज कर ब्लू रंग से इसे केसरिया रंग कर दिया गया है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने खुद इस बात की जानकारी दी है। अभी तक जितने भी वंदे भारत ट्रेन शुरू किए गए थे सभी के रंग ब्लू थे, लेकिन अब इसे केसरिया रंग रूप दे दिया गया है। बिहार में सियासी जमीन तलाश कर रहे प्रशांत किशोर एक बार फिर महागठबंधन सरकार पर जमकर बरसे। बिहार में शिक्षा और स्वास्थ्य व्यवस्था की बदहाली को लेकर पीके ने नीतीश सरकार को घेरा। उन्होंने कहा कि बिहार के सरकारी स्कूलों में नेताओं और अधिकारियों के बच्चे नहीं पढ़ते, बल्कि गरीबों के बच्चे पढ़ने जाते हैं। उन्होंने कहा कि लालू और नीतीश को बिहार के अस्पतालों पर भरोसा नहीं है, इसलिए लालू सिंगापुर तो नीतीश दिल्ली एम्स जाकर इलाज कराते हैं। दिल्ली पहुंचे पूर्व सीएम जीतन राम मांझी ने बिहार में मचे संग्राम की बात पर महागठबंधन सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि आरजेडी और जदयू का गठबंधन पूरी तरह से बेमेल है और इस गठबंधन को बने रहना राज्य के हित में नहीं है। उन्होंने कहा कि बिहार में जब एनडीए की सरकार थी तो बहुत अच्छा काम हुआ करता था, लेकिन जब से महागठबंधन की सरकार बनी है तो विकास की रफ्तार धीमी पड़ गई है। अपनी विदेश यात्रा खत्म कर राजद नेता व बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव भारत लौट आए हैं। विदेश से आते ही वह दिल्ली स्थित बहन मीसा भारती के आवास पहुंचे। वहां उन्होंने पिता लालू प्रसाद यादव से मुलाकात की। इसके बाद दोनों पटना के लिए रवाना हुए। सरकारी स्कूल में शिक्षकों की निगरानी अब सीधे राज्य मुख्यालय से की जाएगी। एक अगस्त से सभी शिक्षकों को ऑनलाइन हाजिरी बनानी होगी। शिक्षक स्कूल आने के साथ उपस्थित दर्ज कराएंगे। जाते वक्त भी शिक्षकों को डिजिटल प्लेटफॉर्म पर एग्जिट भी करना होगा। एंट्री और एग्जिट के लिए लिंक आधा आधा घंटा तक ही खुला रहेगा। खबर मौसम को लेकर है, जहां बिहार में पटना समेत अन्य जिलों में मानसून का प्रभाव बढ़ने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। साथ ही बारिश को लेकर विभाग ने अलर्ट जारी किया है। वहीं झारखंड में 14 जुलाई तक मानसून एक्टिव रहेगा। मौसम विभाग द्वारा 11 से 13 जुलाई तक राज्य के कई इलाकों में भारी बारिश के साथ मेघ गर्जन को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। खबर झारखंड से है, जहां साहिबगंज में 1000 करोड़ के अवैध खनन व मनी लॉन्ड्रिंग के केस में बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा मास्टरमाइंड था। भगवान भगत और ट्विंकल भगत पंकज मिश्रा के इशारे पर अवैध खनन का काम करते थे। इतना ही नहीं, बगैर माइनिंग कंसेंट के दोनों के द्वारा कई एकड़ भूमि पर अवैध खनन की गई। ईडी ने अपनी जांच में ये खुलासा किया है। बता दें कि ईडी ने शुक्रवार को साहिबगंज के दोनों पत्थर कारोबारी भगवान भगत और ट्विंकल भगत को गिरफ्तार किया था।
भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने बांग्लादेश दौरे पर विजयी आगाज किया है। भारत ने रविवार को पहले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में सात विकेट से धमाकेदार जीत हासिल की। ये मुकाबला ढाका के शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम में खेला गया। भारत ने टॉस जीतकर गेंदबाजी चुनी और बांग्लादेश को निर्धारित 20 ओवर में 114 के स्कोर पर रोक दिया। वहीं टीम इंडिया ने 16.2 ओवर में आसानी से तीन विकेट खोकर 118 रन बनाए। भारत के लिए कप्तान हरमनप्रीत कौर और ओपनर स्मृति मंधाना ने शानदार बैटिंग की। 18 जुलाई से राजगीर में शुरू हो रहे मलमास मेले की तैयारियाँ का सीएम नीतीश कुमार ने शनिवार को निरीक्षण किया। इस दौरान एक अलग ही नजारा देखने को मिला। मलमास मेले में किसी भी पोस्टर, बैनर या होर्डिंग्स में डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की तस्वीर देखने को नहीं मिली। हर पोस्टर में सिर्फ नीतीश कुमार की ही फोटो लगी थी, जिसके बाद तमाम तरह की चर्चाएं बिहार की राजनीति में शुरू हो गई हैं। खबर फिल्मी जगत से जुड़ी है, जहां तकरीबन 600 करोड़ की लागत से बनी फिल्म आदिपुरुष को भारतीय बॉक्स ऑफिस पर वैसा रिस्पांस तो नहीं मिल सका जैसे कि उम्मीद की गई थी, लेकिन यूट्यूब पर ये मूवी लोगों द्वारा खूब देखी जा रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक यूट्यूब पर एचडी में अपलोड की गई आदिपुरुष को अभी तक 2.3 मिलियन व्यूअर्स मिल चुके हैं। अभी के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। bihar jharkhand की ताज़ा तरीन खबरों को देखते रहने के लिए आप बने रहे Darsh News के साथ। धन्यवाद।